आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पेट दर्द, गैस, अफारा, पेट फूलना जैसी बीमारियों के लिए होम रेमेडी, जो हमारी दादी नानी हमको पहले दिया करती थी। बिल्कुल सिंपल और किचन में रखे मसाले से ही बनकर तैयार होती है, लेकिन बहुत ही असरदार है ये होम रेमेडी। पहले के ज़माने में टेबलेट वगैरह होती नहीं थी, जो पेट में गैस बनी, पेट दर्द हुआ तो खाली पेट ले ली। वैसे देखा जाए तो पहले के ज़माने में गैस आदि की प्रॉब्लम नी के बराबर ही होती थी, क्योंकि हमारा खान पान एकदम शुद्ध और संतुलित होता था। और जब कभी इस तरह की प्रॉब्लम हो जाती थी तो हमारी दादी नानी हमें किचन में रखे कुछ मसालों से ही ठीक कर देते थे। लेकिन आजकल ये समस्या आम हो गई है। हमारा खान पान सभी कुछ चेंज होता जा रहा है, सभी चीज़ें केमिकल से तैयार हो रही है। ऐसे में हर घर में यह प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। हर किसी को डॉक्टर सुबह खाली पेट गोली लेने को कह देते हैं। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा पेय बताने वाली हूँ जिसे लेकर आप आसानी से अपनी गैस की प्रॉब्लम, अफारा आदि को कम कर पाओगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आपका टेस्टी ट्रीट्स विथ Nitu में। चलिए फ्रेंड्स, अब हम शुरू करते हैं ये आसान सी होम रेमेडी। इसके लिए हम ले लेंगे एक पतीला और इसमें डालेंगे एक गिलास साफ पानी। अब इस पानी को हमें गर्म होने के लिए रख देना है। हमारी पुरानी चीज़ें लुप्त सी हो गई है जो बहुत ही कारगर होती थी। इन्हें आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी ताकि आप भी इन्हें फॉलो कर सकें। बहुत सी बार होता क्या है कि हम देखी दिखाई चीज़ों को बिना कुछ जाने ही अपना लेते हैं, जो हमें फ़ायदे की जगह उल्टा नुकसान पहुंचा सकती है। जो चीज़ें हमारी दादी नानी के टाइम से चली आ रही है, मैं उन्हीं चीज़ों को आपके साथ शेयर करती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, पानी हल्का गर्म हो गया है तो अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच जीरा। जीरा हम सभी के किचन में मसालादानी में हर वक्त मौजूद होता है। ज़ीरा डालने के बाद हमें दो से तीन मिनट तक इसे उबाल लेना है। आप देखेंगे फ्रेंड्स, ये जीरे का पानी काफ़ी हद तक आपके पेट की गैस, अफारा, पेट दर्द आदि को काफ़ी हद तक कम कर देगा। बहुत सी बार इतनी भयंकर गैस बनती है कि हमें सांस भी नहीं आता है। जब आप इस पेय का सेवन करोगे तो आपको सांस भी आने लग जाएगी। और सबसे ख़ास बात इस पेय की यह है कि इसे आप बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को दे सकते हैं। दवा ऐसी होनी चाहिए जो एकदम सौम्य हो, ठंडी हो।
बहुत सी बार हम इतनी गर्म चीज़ें ले लेते हैं कि पेट में जलन होने लग जाती है और कई बार तो गले में छाले भी हो जाते हैं। कोई हमसे ये कहता है कि लौंग ले लीजिए, दालचीनी ले लीजिए, लेकिन हमें ये नहीं पता होता है कि कितनी मात्रा में लेना है। तो ये चीज़ें हमें उल्टा फ़ायदे की जगह नुकसान भी पहुंचा सकती है। इसीलिए जब कभी आप आयुर्वेद की कोई भी दवा यूज़ करिए तो अपने डॉक्टर की सलाह से या फिर अपने बड़े बूढ़ों से पूछ कर ही ले। हमें जीरे को अच्छे से उबाल लेना है। यदि आपको जल्दी हो, हाथों हाथ ही इस पानी का यूज़ करना हो तो आप इसे पाँच से छः मिनट तक उबाल लीजिए। और यदि आपके पास थोड़ा टाइम हो तो आप इसे तीन से चार मिनट तक उबालें और गैस को बंद कर दें। फिर इसे ढक्कन से ढककर पाँच से छः मिनट के लिए रख दें ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए और जीरा अपना अरोमा इसके अंदर दे दे। जीरे का जो तेल होता है, अफारा को कम करने का जो गुण होता है, वो इस पानी में आ जाएगा। पानी थोड़ा ठंडा हो गया है तो अब हम एक गिलास लेंगे और इसमें पानी को छान लेंगे। आप देख सकते हैं इसमें कितना बढ़िया सा कलर आ गया है। अब आप कहेंगे कि हम इस जीरे का क्या करें, ये जीरा तो वेस्ट हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, हम इस जीरे का यूज़ करेंगे। इसे हम एक कटोरी में निकाल कर फ्रिज में रख देंगे ताकि दूसरी बार जब हम जीरे का पानी बनाएं तो इसका यूज़ कर लें या फिर इसे सुखाकर सब्जी में डाल लेंगे। हो गया ना जीरे का यूज़। अब हम इस गुनगुने पानी में काला नमक डालेंगे। यदि आपके पास काला नमक अवेलेबल नहीं है तो इसकी जगह आप सेंधा नमक, जो हम व्रत उपवास में यूज़ करते हैं, उसे डाल लें। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग मिला लें और इस पानी को गुनगुनाई हमें एक एक घुट घुट करके पी लेना है। जैसा हम चाय पीते हैं सेम उसी तरह से इसे भी पी लीजिए। इस पानी में आप एक चम्मच नींबू का रस डालकर भी पी सकते हैं, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़िया आएगा। ये लीजिए फ्रेंड्स, बिना पैसे खर्च किए बहुत ही आसान तरीके से एकदम डिलीशियस सुपर हेल्दी पेय बनकर तैयार हो गया है। कई बार रात के समय में अचानक से पेट दर्द होने लगता है, अफारा आ जाता है, ऐसे में आप तुरंत ही इस पेय को बनाकर ले लीजिए, हाथों हाथ ही आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा। अब हम ये जान लेते हैं कि ये पानी कब कब पीना है। एक तो जब आपको गैस बन जाए तभी तुरंत बनाकर पी लीजिए।
और यदि आपको एसिडिटी की बहुत प्रॉब्लम है तो आप रोज़ रात को इस पानी को बनाकर लीजिए और इस पानी को गुनगुना ही पीना है, नहीं एकदम ठंडा करके पीना है और नहीं एकदम गर्म। जिस तरह से हम चाय पीते हैं वैसे ही एक एक घूंट करके इसे पीना है। आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा इसका। यदि आपको आज की मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। और आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें और पास में दिख रहे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।